दोस्तों तो हम mp adpo 2021 के लिए अब कंप्यूटर पढ़ना स्टार्ट करेंगे, जिसमें जो सूचना प्रौद्योगिकी वाली हमारी यूनिट है उसमें पहला टॉपिक है इलेक्ट्रॉनिकी। तो इसको देखेंगे बहुत अच्छे तरीके से, सारा का सारा इसमें कवर करने का प्रयास करेंगे। थोड़ा बड़ा lecture होगा लेकिन सारा कंप्लीट हो जाएगा। इलेक्ट्रॉनिकी, इलेक्ट्रॉन electronics के व्यवहार पर आधारित विज्ञान electronics कहलाता है। दूसरे शब्दों में विज्ञान की वह शाखा जिसमें बाह्य बलों के प्रभाव में इलेक्ट्रॉन तथा आयंस की पदार्थों अथवा निर्वात में से होने वाली गति के अनुप्रयोगों का अध्ययन किया जाता है, electronics कहलाती है। electronics क्या कहलाती है? ठीक है, electronics के व्यवहार पर आधारित विज्ञान जो होता है, electronics के आधार पर जो विज्ञान होता है उसको electronics कहा जाता है। दूसरे शब्दों में विज्ञान की वह शाखा, यह क्या है? एक विज्ञान की शाखा है जिसमें बाह्य बलों के प्रभाव से, बाह्य बलों यानी जो बाहर से बल लगाया <coughs> जाता है, फोर्स किया जाता है जो, ठीक है, कृत्रिम फोर्स होता है, से प्रभाव में इलेक्ट्रॉन तथा आयंस की पदार्थों पर निर्वात, निर्वात मानव ऊपर जहाँ वायुमंडल नहीं होता है, पदार्थों अथवा निर्वात में से होने वाली गति के अनुप्रयोगों का अध्ययन किया जाता है, electronics कहलाते हैं। electronics की संख्या मुख्यतः दो शाखाएं होती हैं, कौन कौन सी? एनालॉग electronics एवं डिजिटल electronics. तो ये जो दो चीज़ें हैं यही हमारी सूचना प्रौद्योगिकी कंप्यूटर से बहुत ज़्यादा संबंधित हैं और प्रभावित करती हैं। तो कौन कौन सी? एनालॉग electronics और डिजिटल electronics, इनको अपन अलग अलग तरीके से समझेंगे। पहला है एनालॉग electronics. एनालॉग संकेतों के सृजन एवं प्रसारण पर आधारित, एनालॉग संकेतों के सृजन एवं प्रसारण पर आधारित शाखा एनालॉग शाखा कहलाती है। ठीक है, इलेक्ट्रॉनिकी की यह शाखा न केवल एनालॉग सिग्नल प्रोसेसिंग उपकरणों पर लागू होती है, एनालॉग सिग्नल और प्रोसेसिंग उपकरणों पर जो प्रोसेस के लिए जो उपकरण लगे होते हैं, ठीक है, उन पर ये लागू होती है, बल्कि मिश्रित सिग्नल सर्किट के क्षेत्र में डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम के लिए यह महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। तो डिजिटल में भी ये अलग से भूमिका जो है निभाती निभाती है एनालॉग electronics. ठीक है, अब आता है डिजिटल electronics. किसी भी सिस्टम में सभी गणना एवं संख्या को दर्शाने के लिए कुछ संख्या <coughs> पद्धतियों का प्रयोग किया जाता है, जैसे डेसीमीटर, बाइनरी, ऑक्टल, हेक्साडेसिमल संख्या पद्धति आदि। इस तरीके से हम कह सकते हैं कि जहाँ डिजिट का प्रयोग किया जाता है, नंबर संख्या का प्रयोग किया जाता है, उसे क्या कह कहते हैं? डिजिटल electronics जो है कहते हैं। ठीक है, और जो सांकेतिक होता है, ठीक है, वो क्या होता है? एनालॉग होता है। ठीक है, एनालॉग संकेतिक, जो सांकेतिक प्रणाली होती है वो एनालॉग सिस्टम होता है, और जिसमें नंबर्स होते हैं वो क्या होता है? डिजिटल electronics होता है। वो डिजिटल ऐसे ऐसे याद रखना है आप, जैसे मान लो जिसमें डिजिट का प्रयोग होता है, ठीक है, वो क्या कहलाता है? डिजिटल electronics होता है, ठीक है। इसी प्रकार यह सिस्टम जिसमें संख्या एवं विभिन्न गणनाओं को दर्शाने के लिए बाइनरी संख्या पद्धति का प्रयोग किया जाता है, ऐसा सिस्टम डिजिटल सिस्टम कहलाता है, ठीक है। जिसमें बाइनरी संख्या पद्धति का प्रयोग किया जाता है वो क्या कहलाता है? ठीक, डिजिटल सिस्टम कहलाता है। electronics में डिजिटल सिस्टम का उपयोग कर प्रचलित होने वाली तकनीक डिजिटल electronics कहलाती है, ठीक है। इस तरीके से हमने थोड़ा थोड़ा इनको देखा। अब आगे करते हैं इलेक्ट्रॉनिकी का विकास कैसे हुआ, ठीक है। electronics ने आधुनिक समाज पर अपनी विशेष छाप छोड़ी है। क्या छोड़ी है? विशेष छाप छोड़ी है। इसके विकास में अहम योगदान इंग्लैंड के भौतिक वैज्ञानिक जे जे थॉमसन के द्वारा अठारह सौ संतानवे में इलेक्ट्रॉन की खोज थी। तो सबसे पहले इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? तो अठारह सौ संतानवे में की थी। और इंग्लैंड के भौतिक विज्ञान वैज्ञानिक जो फिजिक्स के वैज्ञानिक थे, कौन थे वो? जे जे थॉमसन थे। इन्होंने अठारह सौ संतानवे में इलेक्ट्रॉन की खोज की, ठीक है। और इसी का जो है अहम योगदान है इलेक्ट्रॉनिकी के विकास में। थॉमस अल्वा एडिसन ने अठारह सौ तिरासी के प्रयोग के आधार पर देखा कि निर्वात की स्थिति में नियत ताप एवं नियत दाब पर धातुओं को रखने पर उनमें इलेक्ट्रॉन का प्रभाव एक चालक से दूसरे चालक तक हो जाता है। निर्वात में रखने से एक चालक से दूसरे चालक पर हो जाता है नियत ताप एवं नियत दाब पर, मतलब एक फिक्स दाब और फिक्स ताप पर। इसी सिद्धांत पर डायोड और ट्रायोड की नींव रखी गई। इसी सिद्धांत पर काय की नींव नींव रखी गई? डायोड और ट्रायोड की नींव रखी गई। हालांकि कालांतर में अर्धचालक युक्तियां, ट्रांजिस्टर, एकीकृत परिपथों एवं माइक्रो प्रोसेसर आदि की खोज भी मुख्य रूप से इलेक्ट्रॉनिकी के विकास में सहयोगी रही। बाकी ये चीज़ें भी रही, लेकिन जो पहले की गई थी ये, ठीक है, वो भी इलेक्ट्रॉन की खोज भी इसमें महत्वपूर्ण योगदान देती है। और ये अल्वा एडिसन के द्वारा जो ये चीज़ निकाली गई कि एक चालक से दूसरे चालक तक हो जाता है इलेक्ट्रॉन का प्रभाव, ये और बाकी ये डाई बाकी ये युक्तियाँ भी जो है बहुत ही महत्वपूर्ण साबित हुई इसके विकास में। जॉन एम्ब्रास फ्लेमिंग, इनको नाम याद रखना की कोशिश करना है आप। जॉन एम्ब्रास फ्लेमिंग ने 1904 में पहला डायोड बनाया। पहला डायोड किसने बनाया? जॉन एम्ब्रास फ्लेमिंग ने 1904 में पहला डायोड बनाया, जिसे रेडियो ट्यूब भी कहा जाता है। पहला डायोड सिस्टम को क्या कहलाता जाता है? रेडियो ट्यूब भी कहा जाता है, जिसको बनाया जॉन एम्ब्रास फ्लेमिंग ने 1904 में। लीडी फॉरेस्ट के द्वारा 1906 में डायोड का आविष्कार एक बहुआयामी खोज सिद्ध हुआ। 1906 में ट्रायोड का आविष्कार एक बहुआयामी खोज सिद्ध हुआ। लीडी फा, फॉरेस्ट ने 1906 में ट्रायोड का जो है सबसे पहले आविष्कार किया और जॉन एम्ब्रास फ्लेमिंग ने 1904 में पहला डायोड बनाया। तो इनको याद रख लेना, ठीक है, जिसके द्वारा कमजोर इलेक्ट्रॉनिक सिग्नलों को आसानी से प्रयोग प्रेषित किया जा सकता है। कैसे? ट्रायोड सिस्टम से। इलेक्ट्रॉनिक विकास में अर्धचालक सॉलिड स्टेट युक्तियों का योगदान भी अतुलनीय है। सॉलिड स्टेट युक्तियाँ जो होती हैं, अर्धचालक युक्तियाँ, इनका भी अतुलनीय योगदान है, जिसकी किसी से तुलना नहीं की जा सकती है।
William Shockley, Walter Hauser Brattain तथा जॉन बार्डन ने उन्नीस सौ सैंतालीस में बेल्स लैब में ट्रांजिस्टर का आविष्कार किया। तो ट्रांजिस्टर भैया किसने बनाया? तो उन्नीस सौ सैंतालीस में बनाया, जिस समय भारत आज़ाद हुआ था। William Shockley, Walter Hauser Brattain तथा जॉन बार्डन ने उन्नीस सौ सैंतालीस में कहाँ बनाया? बेल्स लैब में ट्रांजिस्टर का आविष्कार किया। फलस्वरूप डिजिटल electronics के युग का आरंभ हो गया। ठीक है, यहाँ से जो डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक का युग था यहाँ से आरंभ होता है अब उन्नीस सौ सैंतालीस से। मोहम्मद अताला और डागोन कांग ने उन्नीस सौ उनसठ में अब तक सर्वाधिक प्रचलित एवं उपयोगी ट्रांजिस्टर मोसफेट का आविष्कार किया था। तो मोसफेट जो सबसे उपयोगी ट्रांजिस्टर अभी तक साबित हुआ है, इसको किसने बनाया था? मोहम्मद अताला और डागोन कांग ने उन्नीस सौ उनसठ में बनाया था। लगभग प्रत्येक इलेक्ट्रॉनिक्स युक्ति में इस ट्रांजिस्टर इस ट्रांजिस्टर का उपयोग होता है। रॉबर्ट नॉयस और जैक किल्बी ने उन्नीस सौ अंठावन में एक सूक्ष्म चिप बनाया, जिसे एकीकृत परिपथ कहते हैं, आईसी चिप कहते हैं। तो आईसी चिप किसने बनाई दोस्तों? रॉबर्ट नॉयस और जैक किल्बी ने उन्नीस सौ अंठावन में बनाई थी। इस चिप के द्वारा इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के आकार में कमी और गुणवत्ता एवं दक्षता में वृद्धि होती है। ठीक है, इसके जो आकार हैं, आकार में कमी हो जाती है और गुणवत्ता और दक्षता में वृद्धि हो जाती है, तो बहुत ही अच्छे से एक काम करने लगते हैं। इसके द्वारा पुरातन समय में विद्युत एवं यांत्रिक सर्किट की जटिलता की समस्या को हल कर दिया है। ठीक है, इसके उपरांत उन्नीस सौ उनहत्तर में मार्शियन हाक के द्वारा माइक्रो प्रोसेसर की खोज की गई। तो माइक्रो प्रोसेसर की खोज कब की गई? उन्नीस सौ उनहत्तर में दोस्तों। किसके द्वारा? मार्शियन हाक के द्वारा। बहुत कम पेजों में ऐसी जानकारी आपको कहीं नहीं मिलेगी। माइक्रो प्रोसेसर प्रत्येक स्वचालित इलेक्ट्रॉनिक मशीन को मशीनों का मुख्य भाग होता है। क्या होता है? स्वचालित जो ऑटोमेटिक मशीनें होती हैं इनका मुख्य भाग होता है एवं इन्हें नियंत्रित करने में सक्षम होता है। इस प्रकार कालांतर में इलेक्ट्रॉनिक अवयवों एवं युक्तियों के आविष्कारों ने एक नए इलेक्ट्रॉनिक युग की स्थापना की और वर्तमान में भी इसकी प्रासंगिकता बनी हुई है। इसके बाद आता है हमारा भारत में इलेक्ट्रॉनिकी का विकास। ठीक है, हेडिंग है भारत में इलेक्ट्रॉनिकी का विकास। ठीक है, भारत में electronics का विकास उन्नीस सौ सत्तर के दशक में प्रारंभ हुआ था। इसी दशक में ट्रांजिस्टर का प्रयोग भी प्रारंभ हुआ था। <coughs> इलेक्ट्रॉनिकी आयोग की स्थापना उन्नीस सौ तिहत्तर में की गई। भारत में इलेक्ट्रॉनिकी आयोग की स्थापना कब की गई? तो उन्नीस सौ तिहत्तर में की गई। केंद्र सरकार द्वारा वैश्विक स्तर पर इलेक्ट्रॉनिक आवश्यकताओं की पूर्ति करने हेतु एक अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर को इलेक्ट्रॉनिक हार्डवेयर प्रौद्योगिकी पार्क योजना आरंभ की गई। भारत उन्नीस सौ बयासी में electronics में काफ़ी हद तक आत्मनिर्भर बन चुका था उन्नीस सौ बयासी में, तथा प्रथम बार रंगीन टेलीविजन का उत्पादन भी इसी वर्ष प्रारंभ हुआ था। तो दोस्तों उन्नीस सौ बयासी में सर्वप्रथम भारत में रंगीन टेलीविजन का जो है आविष्कार उत्पन्न हुआ था, यानी अब टीवियाँ बनाई गई थी।
इलेक्ट्रॉनिकी में संस्थागत नीतिगत विकास, संस्थागत और नीतिगत विकास कैसे हुआ? इलेक्ट्रॉनिकी विकास एवं इसकी उपयोगिता को संज्ञान में रखकर 25 अक्टूबर 2012 को प्रथम राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक नीति की स्वीकृति प्रदान की गई। 25 अक्टूबर 2012 को इस नीति के तहत सूचना प्रौद्योगिकी विभाग का नाम बदलकर electronics और सूचना प्रौद्योगिकी विभाग कर दिया गया। 19 जुलाई 2016 को electronics और सूचना प्रौद्योगिकी विभाग को electronics एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय में रूपांतरित कर दिया गया। ठीक है, बाद में से काय में कर दिया गया कन्वर्ट, सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय में कर दिया गया। ठीक है, इसके बाद आता है उन 2019 में आई नई नवीन राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक नीति में स्वीकृति दी गई। इसके तहत इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम डिजाइन एवं मैन्युफैक्चरिंग क्षेत्र में भारत को वैश्विक केंद्र के रूप में स्थापित करने की परिकल्पना की गई थी। अब आगे आता है कालांतर में समीर, ठीक है, society for applied microwave electronic engineering and research, इसकी समीर की जो है स्थापना वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में मुंबई के में माइक्रोवेव इंजीनियरिंग एवं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंजीनियरिंग प्रौद्योगिकी क्षेत्र में अनुसंधान एवं विकास कार्य को पूरा करने के लिए व्यापक अधिदेश के साथ तत्कालीन इलेक्ट्रॉनिक विभाग भारत सरकार के अंतर्गत स्वायत्त अनुसंधान एवं विकास प्रयोगशाला के रूप में जो है की गई। ठीक है, इसके बाद आता है इलेक्ट्रॉनिकी की कुछ शाखाएं। कौन कौन सी शाखाएं? सिग्नल परिपथों, उपकरणों एवं उपयोग के आधार पर इलेक्ट्रॉनिकी की कई महत्वपूर्ण शाखाएं जो निम्नलिखित हैं। Digital electronics, analogue electronics, micro electronics, nano electronics, power electronics, bio electronics, tele communication, embedded system, circuit design आदि। सर्वाधिक प्रचलित शाखा डिजिटल एवं एनालॉग electronics है। ये दो सबसे जो है प्रचलित है। इलेक्ट्रॉनिक सर्किट डिजिटल अवयवों, प्रतिरोधक, ट्रांजिस्टर, dayod, माइक्रोप्रोसेसर, कुंजियों आदि एवं विद्युत यांत्रिकी अवयवों का परस्पर संयोजन इलेक्ट्रॉनिक परिपथ कहलाता है। इनका परस्पर जो है मिलना और काम करना ये क्या कहलाता है? इलेक्ट्रॉनिक परिपथ कहलाता है। ठीक है, आईसी सर्किट कहलाता है। ये इलेक्ट्रॉनिक सर्किट को दो भागों में विभाजित किया जाता है, एनालॉग एवं डिजिटल। जो इलेक्ट्रॉनिक सर्किट होते हैं इनको दो कितने भागों में विभाजित किया जाता है? दो भागों में, एनालॉग एवं डिजिटल। ठीक है, हालांकि इनके मिश्रित रूपों का भी बहुतायत प्रयोग होता है। एनालॉग सर्किट वे सर्किट जो सतत विद्युत सिग्नलों एनालॉग सिग्नल को इनपुट के रूप में ग्रहण करते हैं और उन्हें प्रसंस्कृत करते हैं, उन्हें एनालॉग सर्किट कहते हैं। क्या कहते हैं? जो लगातार विद्युत सिग्नलों को इनपुट के रूप में ग्रहण करते हैं, आते जाने दो, आते जाने दो, ठीक है, उन्हें एनालॉग सर्किट करते हैं। उदाहरण ऑपरेशन एम्पलीफायर, ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर एवं ऑसिलेटर आदि। अब आता है डिजिटल सर्किट क्या होता है। वे सर्किट जो विद्युत के असतत, जो लगातार नहीं है सिग्नलों को आ रहा है, को इनपुट के रूप में प्रयोग करता है, जो लगातार आने वाले सिग्नलों को कौन इनपुट करता है? एनालॉग सर्किट। और आठ जो लगातार नहीं आ रहा है इनको क्या डिजिटल सर्किट, ठीक है, इनपुट करता है, इसको डिजिटल सर्किट कह, कहते हैं। इन सतत सिग्नलों के विपरीत केवल शून्य और एक का प्रयोग होता है। क्या होता है? शून्य और एक का प्रयोग होता है। डिजिटल सर्किट के मुख्य अवयवों के में कुछ सामान्य एवं कुछ एकीकृत युक्तियों का समन्वय होता है, जैसे MOSFET, logic gate, flip flop, adder, counter, multi play multiplexer, Schmitt triggers, dayod, ठीक है, ट्रांजिस्टर, प्रवर्धक एवं दोलित्र, ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक अवयव, ट्रांसड्यूसर आदि, ठीक है। इसके बाद आता है एकीकृत परिपथ क्या होता है, ठीक है। एकीकृत युक्तियाँ कौन कौन सी होती हैं? तो एकीकृत युक्तियाँ कौन कौन सी होती हैं? Micro processor, micro controller, memory chip, digital signal processor, एकीकृत परिपथ यानी आईसी, प्रिंटिंग सर्किट बोर्ड आदि, ये एकीकृत युक्तियाँ होती हैं। अब आती है लॉजिक गेट्स या तर्क द्वार। लॉजिक गेट्स या तर्क द्वार, लॉजिक गेट्स या तर्क द्वार वह अंकीय परिपथ, क्या अंकीय परिपथ जो किसी सिग्नल को जाने देता है अथवा रोक देता है। कौन सा परि अंकीय परिपथ जो किसी सिग्नल को या तो जाने देता है या रोक देता है, लॉजिक गेट्स, लॉजिक गेट्स या तर्क द्वार कहलाता है। दूसरे शब्दों में इलेक्ट्रॉनिक परिपथ जो एक या अधिक से अधिक, एक या एक से अधिक इनपुट सिग्नल पर कार्य करता है तथा परिणामी निर्गत सिग्नल प्रदान करता है, वह लॉजिक गेट्स कहलाते हैं। इनका निर्माण साधारणतः स्विचों, अर्धचालकों, ट्रांजिस्टर आदि के सहयोग से किया जाता है। इन परिपथों में सिग्नलों का पारगमन तभी होता है जब वह सिग्नल निर्धारित या अनुकूल तार्किक प्रबंधों के अनुरूप हों। इन गेटों पर एक सिग्नल आरोपित करने पर निर्गत सिग्नल एक ही प्राप्त होता है तथा एक से अधिक इनपुट सिग्नल होने पर भी निर्गत एक ही होता है। लॉजिक गेट्स डिजिटल electronics का आधार होते हैं। अब आते हैं लॉजिक गेट्स के प्रकार दोस्तों कौन कौन से होते हैं। लॉजिक गेट्स मूलतः तीन वर्गों में विभाजित किया जाता है, not, N N O T not, and, और, ठीक है, ये तीन प्रकार के होते हैं, एन ओ टी, एंड और और। ये गेट मूलभूत गेट कहलाते हैं, ये तीन प्रकार के जो हैं गेट कहलाते हैं, ठीक है, लॉजिक गेट्स, ठीक है, not gate, and gate और गेट, ठीक है, NAND gate, NOR gate, XOR gate, ठीक है, एक्स नोर गेट, ठीक है। अब नॉट गेट को सबसे पहले पढ़ते हैं। इस गेट में ये केवल एक इनपुट सिग्नल तथा आउटपुट सिग्नल होता है। इसमें क्या होता है, एक इनपुट सिग्नल तथा आउटपुट सिग्नल होता है। इस गेट में यदि इनपुट सिग्नल एक हो तो आउटपुट जीरो होगा। एनओटी गेट में क्या होता है, अगर इनपुट सिग्नल एक है तो आउटपुट जीरो होगा। इसके विपरीत यदि इनपुट सिग्नल जीरो हो तो आउटपुट एक होगा, उल्टा चलता है, ठीक है। इस गेट को प्रतिलोम गेट भी कहते हैं, ठीक है। एंड गेट, इस गेट में दो या दो से अधिक इनपुट होते हैं, दो या दो से अधिक इनपुट होते हैं, किंतु आउटपुट एक ही होता है। इस गेट का आउटपुट एक तभी होता है जब सभी इनपुट सिग्नल एक हों। यदि कोई भी एक इनपुट जीरो हो तो आउटपुट भी जीरो हो जाएगा। जब दोनों एक होंगे तो एक होगा, और अगर जीरो होगा, ये दोनों में से एक भी जीरो होगा तो फिर जीरो हो जाएगा, और दो अगर दो सारे के सारे एक है तब एक होगा। इस प्रकार से इनमें गणित की गुणन संक्रियाओं का प्रयोग होता है। यदि इस गेट में इनपुट ए और बी हो तथा आउटपुट वाई हो तो वाई बराबर वाई बराबर ए बी होगा, ठीक है। और गेट, इस गेट में भी दो या दो से अधिक इनपुट हो सकते हैं, दो या दो से अधिक इनपुट हो सकते हैं, आ सकते हैं, किंतु आउटपुट इसमें भी भैया एक ही होता है। इस गेट का आउटपुट एक तभी होता है जब सभी इनपुट सिग्नलों में से कोई भी सिग्नल एक हो, कोई भी इसमें यहाँ पे सारे एक होते तब एक होता, अगर कोई भी जीरो तो जीरो हो जाता। यहाँ पे दो एक या एक से अधिक आ सकते हैं, लेकिन उनमें से कोई भी अगर एक होगा तभी इसका आउटपुट एक होगा, ठीक है। इस गेट का आउटपुट जीरो तब होता है जब दोनों इनपुट जीरो हों। जब सभी जीरो होंगे उस तरफ दो के दो तब जीरो होगा, ठीक है। अन्यथा की स्थिति में अगर एक भी एक है तब भी इस स्थिति में एक हो जाएगा। वो ऊपर वाला उल्टा था और वो पूरा अपोजिट था। पहले वाले में क्या था, जीरो इनपुट आउटपुट एक और आउटपुट एक तो इनपुट जीरो, उल्टा था, ठीक है। इसमें क्या था कि अगर दोनों इनपुट एक हैं तब एक, अगर एक भी जीरो है तो आउटपुट जीरो जाएगा। इसमें ऐसा अगर दोनों जीरो होंगे तो आउटपुट जीरो जाएगा, और अगर एक भी एक होगा तो फिर आउटपुट एक जाएगा, ठीक है। और में अब एन ए एन डी गेट, जब एंड गेट के आउटपुट को नॉट गेट के इनपुट के साथ छोड़ दिया जाता है तो प्राप्त गेट को एन एंड गेट कहते हैं, ठीक है। स्पष्ट है कि एन एंड गेट का आउटपुट एंड गेट के आउटपुट का विलोम होगा, यानी उल्टा होगा। यदि इस गेट में इनपुट ए और बी हो तो आउटपुट वाई हो तो वाई बराबर ये बार लगा के ए बी हो जाएगा। नॉर गेट, नॉट गेट तथा और गेट के सम्मिलित रूप को नॉर गेट कहा जाता है। नॉट गेट तथा और गेट के सम्मिलित को रूप को नॉर गेट कहा जाता है। जब और गेट के आउटपुट को नॉट गेट के इनपुट के साथ जोड़ दिया जाता है तो प्राप्त गेट को नॉर कहते हैं। स्पष्ट है कि नॉर गेट का आउटपुट और गेट के आउटपुट का जो है विलोम होगा। दोस्तों जहाँ समझ में नहीं आए कमेंट में पूछ लेना, मैं बता दूंगा। बहुत सारा है पढ़ाने को, ज़्यादा यहाँ पर डिक्टेट नहीं किया जा सकता है, ठीक है। इस चीज़ को आप जो है आराम से पढ़ सकते हैं। आगे चलते हैं डिजिटल, ठीक है। डिजिटल electronics की आधारभूत संरचना में एकीकृत परिपथों का प्रयोग मूल रूप से किया जाता है। इसके द्वारा बृहद सर्किटों को सर्किटों को सूक्ष्म रूप दिया जाता है। इसके अंतर्गत विभिन्न प्रकार की प्रक्रियाओं का तथा विभिन्न इलेक्ट्रॉनिक अवयवों का समावेश होता है। दोस्तों ये प्रिंट आउट थोड़ा सा कमज़ोर दिखाई दे रहा है, अभी एक मिनट के बाद सही दिखने लगेगा। तो तथा सभी अवयवों को अर्धचालक के ऊपर आरोपित किया जाता है। यह चार प्रकार की होती है, ठीक है। डिजिटल electronics कितने प्रकार की होती है? चार प्रकार की, S S I, M S I, L S I V L S I. S S I में कम से कम दस अवयवों का प्रयोग होता है, एम एस आई में दस से सौ, एल एस आई में सौ से एक हज़ार और वी एल एस आई में एक हज़ार से अधिक अवयवों को एक ही चिप पर आरोपित किया जाता है। तो इस, इसमें कोई दिक्कत आपको जो है नहीं होगी पढ़ने में, ठीक है। आईसी के अनुप्रयोग, डिजिटल आईसी के अनुप्रयोग electronics के विभिन्न परिपथों के रूप में किया जाता है, जैसे एनालॉग से डिजिटल कन्वर्टर के रूप में, काउंटर के रूप में, सीमोस लॉजिक गेट, मेमोरी युक्तियों में, काउंटर में, मल्टीप्लेक्सर आदि में। संयुक्त परिपथ एवं अनुक्रमक परिपथ, संयुक्त परिपथ एवं एक अनुक्रमिक परिपथ क्या कहलाते हैं? ये है संयुक्त परिपथ, ठीक है। डिजिटल परिपथों को मुख्यतः संयुक्त परिपथ एवं अनुक्रमिक परिपथों में बांटा गया है। देखते हैं संयुक्त परिपथ क्या होता है। वे युक्तियां जिसमें आउटपुट का मान वर्तमान इनपुट पर निर्भर करता है और इसमें फीडबैक सिस्टम नहीं होता है, वे संयुक्त परिपथ कहलाते हैं। जिनमें फीडबैक सिस्टम नहीं होता है और आउटपुट का मान काय पे वर्तमान इनपुट पर निर्भर करता है, ये संयुक्त परिपथ कहलाते हैं। संयुक्त परिपथ डेटा का भंडारण करने के लिए मेमोरी अवयवों का प्रयोग नहीं करते हैं, इसलिए इसमें आउटपुट पूर्व में प्रदान किए गए इनपुट पर निर्भर नहीं करता है। संयुक्त परिपथों के उदाहरण एडर, ठीक है, सब एक्सट्रैक्टर, मल्टीप्लेक्सर आदि हैं। एडर डिजिटल electronics में प्रयुक्त यह अंकगणितीय परिपथ जो इनपुट में प्राप्त डिजिटल बिटों को जोड़ने का कार्य करता है, डिजिटल एडर कहलाता है। इसके मुख्य प्रकार हैं half adder, full adder, two bit adder, समानांतर बाइनरी एडर आदि, ठीक है। सबट्रैक्टर, सब्सट्रैक्टर डिजिटल electronics प्रयुक्त यह अंकगणितीय परिपथ जो इनपुट में प्राप्त डिजिटल बिटों को घटाने का कार्य करता है, डिजिटल सब सब्सट्रैक्टर कहलाता है। इसके मुख्य प्रकार हैं हाफ सब्सट्रैक्टर और फुल सबट्रैक्टर। आता है मल्टीप्लेक्सर। यह युक्ति जिसके माध्यम से विभिन्न डिजिटल सिग्नलों को एक सिग्नलों को एकल सिग्नल में परिवर्तित किया जाता है, उसे डिजिटल मल्टीप्लेक्सर कहा जाता है। मल्टीप्लेक्सर का तात्पर्य है अनेकों में से एक मल्टीप्लेक्सर के अनेकों में से एक मल्टीप्लेक्सर ये इतने प्रकार के होते हैं, ठीक है। तो इनको आप जो है थोड़ा सा देख लेना, ठीक है। डी मल्टीप्लेक्सर क्या होता है? जिस प्रकार दो या दो से अधिक सिग्नलों को एकल सिग्नल में परिवर्तित करने का कार्य मल्टीप्लेक्सर करता है, उसी के विपरीत एक सिग्नल को अनेकों डिजिटल सिग्नल में परिवर्तित करने का कार्य युक्ति को डी मल्टीप्लेक्सर कहते हैं। इसमें उल्टा होता है, ठीक है। ये अनुक्रमिक परिपथ होता है, एकीकृत परिपथ होता है। अनुक्रमिक परिपथ क्या कहलाता है, ठीक है। तो वह परिपथ जिसमें आउटपुट का मान पूर्व में प्रदान किए गए इनपुट पर निर्भर करता है, उसे अनुक्रमिक परिपथ कहते हैं। इस परिपथ में कुछ संग्रहण करने की क्षमता भी होती है। इन परिपथों को आंतरिक इनपुट फीडबैक के द्वारा प्राप्त होता है। उदाहरण जैसे latch, flip flop, register counter आदि।
आगे आता है ले लैच। लैच क्या है? यह एक बिट की मेमोरी की अनुक्रमिक परिपथ होते हैं तथा यह फ्लिप फ्लॉप की आधारभूत इकाई होती है। इसके अंतर्गत एक गेट का आउटपुट दूसरे गेट के इनपुट का कार्य करता है, वहीं दूसरे गेट का आउटपुट पहले गेट के इनपुट के रूप में कार्य करता है, जिससे एक जाल के समान संरचना का निर्माण होता है, इसे लैच कहते हैं। लैच के प्रकार S R latch, gated S R latch और डी लैच आदि होते हैं। फ्लिप फ्लॉप क्या कहलाता है? यह एक बिट संग्रहण करने वाली बाई स्टेबल युक्ति है जो केवल बाइनरी मानों को ही संग्रहित करती है। क्या करती है? केवल बाइनरी मानों को। अगर आपको इन शब्दों के मतलब समझ में नहीं आ रहे हैं तो आपको पहले क्या पढ़ना पड़ेगा? जनरल कंप्यूटर पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, जो हमारी यूनिट में तो नहीं है, लेकिन उसको अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो पहले आप उसको पढ़िए या फिर उस पर भी वीडियो बनाना पड़ेगा अगर आप लोग कहें तो। फ्लिप फ्लॉप यह एक बिट संग्रहण करने वाली बाई स्टेबल युक्ति है जो केवल बाइनरी मानों को ही संग्रहित करती है। इसको बेसिक मेमोरी एलिमेंट भी कहा जाता है। फ्लिप फ्लॉप को क्या कहा जाता है? बेसिक मेमोरी एलिमेंट किसे कहा जाता है? तो फ्लिप फ्लॉप को कहा जाता है। एवं इसमें आ, इसके आउटपुट का कुछ भाग इनपुट में भी बदल जाता है, इसके परिणाम विलंब प्राप्त होता है, ठीक है। इसके प्रमुख प्रकार है S R flip flop, D flip flop, T flip flop. इसका अनुप्रयोग डेटा संग्रहण, आपत्ति विभाजक एवं डेटा स्थानांतरण आदि में किया जाता है। काउंटर यह वह युक्ति है जिसके माध्यम से क्लॉक चक्र की गणना की जाती है। यह किसी भी परिपथ में अज्ञात अंतराल में उत्पन्न क्लॉक पल्सों की आवृत्ति या आवृत्त काल का मापन करने में उपयोगी है। इसके दो मुख्य प्रकार हैं, एसिंक्रोनस काउंटर, सिंक्रोनस काउंटर। अब आता है रजिस्टर। फ्लिप फ्लॉप का वह समूह जिसके द्वारा बाइनरी सूचनाओं को धारण किया जाता है उसे रजिस्टर कहते हैं। रजिस्टर के अंतर्गत लगे फ्लिप फ्लॉप के अनुसार सूचनाओं को धारण करने की क्षमता निर्भर करती है। इसमें फ्लिप फ्लॉप के माध्यम से सूचना संग्रहित होती है तथा गेटों के माध्यम से सूचनाओं के प्रेषण को नियंत्रित किया जाता है। इसमें मुख्य प्रकार shift register, universal shift register आदि। शिफ्ट रजिस्टर, इसके माध्यम से सूचनाओं को बाईं या दाईं ओर शिफ्ट यानी खिसकाना किया जाता है। इसके मुख्य प्रकार serial in serial outer register, parallel in parallel out, serial in parallel out, parallel in serial out आता है। एकीकृत परिपथ आईसी चिप क्या होती है, यहाँ से क्वेश्चन आपका बनेगा शुरू के पेज से, और यहाँ से बनने का बहुत ही चांस है। एकीकृत परिपथ विभिन्न इलेक्ट्रॉनिक अवयवों का एक ही चिप पर आरोपित किया गया रूप है। इस प्रकार के परिपथों का आकार छोटा होता है किंतु गुणवत्ता अधिक होती है और इनकी कीमत भी कम होती है। इन्हें चिप अथवा माइक्रोचिप भी कहा जाता है। वर्ष उन्नीस सौ उनसठ में दो अलग-अलग वैज्ञानिकों ने आईसी का आविष्कार किया, टेक्सास इंस्ट्रूमेंट में के जैक किल्बी ने जर्मेनियम से बनी प्रथम आईसी बनाई तथा रॉबर्ट नाइके ने सिलिकॉन से की प्रथम आईसी बनाई। एक ने सिलिकॉन की बनाई, एक ने जर्मे जर्मेनियम की बनाई। इलेक्ट्रॉनिकी के विकास के साथ इसके अवयव एवं युक्तियाँ आकार में बड़ी जटिल एवं महँगी होती थी। फलस्वरूप ऐसी युक्तियों को छोटा एवं दक्ष बनाने के लिए विभिन्न अनुसंधान किए गए, जिसके परिणामस्वरूप एकीकृत परिपथ आईसी का आविष्कार एक मील का पत्थर साबित हुआ। एकीकृत परिपथ यानी आईसी चिप के प्रकार एनालॉग आईसी। वे एकीकृत परिपथ जो इनपुट के आधार पर सतत आउटपुट प्रदान करते हैं, ऐसी युक्तियों को एनालॉग आईसी कहा जाता है। उदाहरण ऑपरेशन एम्पलीफायर आदि। एनालॉग आईसी का विभिन्न घरेलू एवं औद्योगिक औद्योगिक स्तर पर उपयोग होता है, जैसे laptop, projector, mobile phone charger, metal detector, solar charger आदि। आती है डिजिटल आईसी। वे एकीकृत परिपथ जो सतत आउटपुट प्रदान नहीं करने तथा निम्न एवं उच्च आउटपुट सिग्नलों के रूप में जीरो से योग का प्रयोग, एक का प्रयोग करते हैं, ऐसी युक्तियों को डिजिटल आईसी कहा जाता है। उदाहरण लॉजिक गेट, रजिस्टर आदि। डिजिटल आईसी का विभिन्न घरेलू एवं औद्योगिक स्तर पर उपयोग होता है, जैसे bridge rectifiers, digital alarms, LED display, count down timers आदि। ठीक है दोस्तों, इसके बाद अपना आता है ऑपरेशन एम्पलीफायर। ठीक है, ऑप्शनल एम्पलीफायर फायर। ठीक है, तो अपन क्या पढ़ेंगे, इसको एम्पलीफायर को पढ़ेंगे। ठीक है, एक ऐसा परिपथ जो कि गणितीय संक्रियाओं को करता है, जैसे जोड़ना, घटाना, समाकलन, अवकलन आदि, उसे ऑपरेशनल एम्पलीफायर कहा जाता है। क्या कला कहा जाता है? सॉरी, यहाँ पे मिसप्रिंट था तो पढ़ने में दिक्कत आ रही थी। ये ऊपर जो है हमारा ऑपरेशनल एम्पलीफायर लिखा हुआ है। इसका प्रयोग प्रारंभिक रूप से एनालॉग कंप्यूटर में चिन्ह परिवर्तन, स्केलिंग, जोड़ने घटाने आदि में किया जाता था। इसके द्वारा डिजिटल सिग्नलों को एनालॉग में परिवर्तित करने में, सिग्नलों को शिफ्ट में एवं सिग्नल प्रवर्धन में भी किया जाता था। मोनोलिथिक इंटीग्रेटेड मोनोलिथिक इंटीग्रेटेड परिपथ के आविष्कार के बाद ऑपरेशनल ऑपरेशनल एम्पलीफायरों का प्रयोग रेखीय इंटीग्रेटेड परिपथों के रूप में होने लगा। मुख्य रूप से इसका प्रयोग कंप्यूटर में ऑडियो एवं वीडियो एम्पलीफायर के रूप में एवं विभिन्न इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के टाइमर के रूप में किया जाता है। अतिचालकता क्या होती है पढ़ेंगे। अतिचालकता की खोज 1911 में डच भौतिकविद केमरलिंग आंस के द्वारा की गई। उन्होंने पाया कि कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जिन्हें ठंडा करने पर एक निश्चित ताप पर उनकी प्रतिरोधकता शून्य हो जाती है। यह परिघटना अतिचालकता कहलाती है। जिस निम्न ताप पर पदार्थों की प्रतिरोधकता शून्य हो जाती है उस ताप को क्रांतिक ताप कहते हैं तथा जो पदार्थ ऐसा व्यवहार प्रदर्शित करते हैं उन्हें अतिचालक पदार्थ कहते हैं। दोस्तों जहाँ जहाँ ये आ, आ, बोल्ड है अक्षर, इनको अच्छे से पढ़ लेना, ये काफ़ी महत्वपूर्ण जो है होते हैं। ठीक है, आगे आता है पारा फोर पॉइंट टू के माइनस दो सौ अड़तीस डिग्री अड़सठ डिग्री सेल्सियस ताप पर, इतने ताप पर, ठीक है, अतिचालकता को घटना प्रदर्शित करता है। कमरे के तापमान सामान्य ताप पर अतिचालकता की घटना प्राप्त नहीं की जा सकती है, घटना सिर्फ निम्न ताप पर ही प्रदर्शित की जाती है। अतिचालकता के अनुप्रयोग क्या क्या हैं? अतिचालक की सहायता से विद्युत शक्ति की बचत की जा सकती है। बिना ऊर्जा क्षय के अतिचालकों की सहायता से शक्तिशाली चुंबक बनाया जा सकता है। अतिचालक पदार्थों का उपयोग सुपर कंप्यूटर में भी किया जाता है। अतिचालक तारों की सहायता से बिना ऊर्जा क्षय के विद्युत शक्ति को एक स्थान से दूसरे स्थान तक संचारित किया जाता है। ठीक है, माइसनर प्रभाव। सन 1933 में माइसनर और ओसेनफेल्ड ने पाया कि जब चुंबकीय क्षेत्र में किसी अतिचालक पदार्थ को रखकर उसे क्रांतिक ताप के नीचे तक ठंडा किया जाता है तो चुंबकीय क्षेत्र की चुंबकीय बल रेखाएं उस चालक के बाहर से गुजरने लगती हैं। दोस्तों हमें कंप्यूटर का पेपर नहीं देना है, बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ना है, सूचना प्रौद्योगिकी का अगला लेक्चर होगा, इसको केवल मेन मेन चीज़ें पढ़ना है ताकि हमारे दिमाग में एक फीडिंग टाइप की हो जाए, ज़्यादा जोर नहीं देना है इलेक्ट्रॉन की भी, बहुत ज़्यादा प्रश्न यहाँ से आने वाले नहीं हैं आपके। फलस्वरूप उस अतिचालक पदार्थ के अंदर चुंबकीय क्षेत्र का मान शून्य हो जाता है। इस परिघटना को माइसनर प्रभाव कहते हैं, लेकिन नहीं पढ़ोगे तो आगे का समझ में नहीं आएगा, ये भी गारंटी है। इस सिद्धांत के अनुसार अतिचालक पदार्थ किसी चुंबक द्वारा उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र का विरोध करता है। यदि किसी अतिचालक पदार्थ के ऊपर किसी चुंबकीय पदार्थ को रखा जाए तो वह अतिचालक के को ना छूकर उसके ऊपर हवा में तैरने लगता है। इस घटना को मैग्नेटिक लेविटेशन कहते हैं। वर्तमान में बुलेट ट्रेन इसी सिद्धांत पर कार्य कर रही है, ठीक है, मैग्नेटिक लेविटेशन पे, ठीक है। वह एवं वह ट्रेन जो इस तकनीक पर कार्य करती है उसे मैगलेव ट्रेन कहा जाता है। अब आते हैं हमारे विभिन्न इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्ले उपकरण। विभिन्न इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्ले उपकरण, इनको हम जो है पढ़ेंगे। डिस्प्ले उपकरणों में मुख्य रूप से मॉनिटर एवं मॉनिटरों के प्रयोग का उपयोग किया जा रहा है। मॉनिटर के ही प्रयोग को टेलीविज़न के रूप में विकसित किया गया है। टेलीविज़न से अभिप्राय दूरदर्शन होता है, जिसके माध्यम से हम दूरस्थ से सूचना और जानकारियों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक प्रेषित कर सकते हैं। इसमें सूचनाओं को चित्र, चलचित्र, ऑडियो, वीडियो आदि के रूप में प्रदर्शित कर सकते हैं। टेलीविज़न मुख्य रूप से सी आर ओ के सिद्धांत पर कार्य करता है। अगला आता है ठीक है, cathode ray tube C R I यह एक प्रकार का विद्युत उपकरण है जिसके द्वारा वोल्टेज सिग्नलों एवं सर्किटों का उपयोग विभिन्न तरंगों के प्रदर्शन करने, मापने और विश्लेषण करने के लिए किया जाता है। समय के साथ परिवर्तित होने वाले इलेक्ट्रॉनिक सिग्नलों के दृश्य प्रदर्शित डिस्प्ले करवाने में सीआरओ का उपयोग जो है होता है। कैथोड किरणें जब द्वितीय प्रदीप्त फ्लोरोसेंट स्क्रीन से टकराती हैं तब उस स्क्रीन पर चमकदार बिंदु उत्पन्न होता है। इसी सिद्धांत के कारण इसका प्रयोग डिस्प्ले उपकरणों में होता है। सी आर ओ के विभिन्न अंगों में से एक मुख्य अंग सी आर टी होता है। C R T cathode ray tube को कहा जाता है, जो टेलीविजन जैसे डिस्प्ले उपकरणों का मुख्य भाग होता है। इसके अंतर्गत इलेक्ट्रॉनिक गन, प्रीति प्रतिदीप्ति एवं निर्वात ट्यूब मुख्य संरचना के रूप में होते हैं। इलेक्ट्रॉन गन इलेक्ट्रॉन की तेज बीम उत्पन्न करती है जो प्रतिदीप्ति स्क्रीन से टकराती है। जब वह स्क्रीन पर बिंदु के रूप में प्रदर्शित होती है। इस सिद्धांत पर आधारित उपकरण में टेलीविजन मुख्य प्रकार है। अब आता है टेलीविजन। टेलीविजन दो प्रकार का होता है, एनालॉग टेलीविजन और डिजिटल टेलीविजन। एनालॉग टेलीविजन वह उपकरण जो एनालॉग सिग्नलों का संचरण, संप्रेषण एवं प्रसारण ऑडियो एवं वीडियो के रूप में करने में सक्षम होता है तथा एनकोडिंग का प्रयोग कर वह एनालॉग सिग्नलों को प्रदर्शित करता है। इस सिद्धांत का कार्य करने वाले उपकरण को एनालॉग टेलीविजन कहते हैं। अब आता है डिजिटल टेलीविजन। वह उपकरण जो डिजिटल सिग्नलों के सिद्धांतों पर कार्य करता है तथा जिसमें डिजिटल सिग्नलों का संचरण ऑडियो और वीडियो के रूप में करने में सक्षम होता है वह डिजिटल टेलीविजन कहलाते हैं। मुख्य रूप से इसके दो प्रारूप होते हैं, मानक प्रारूप और उच्च प्रारूप, जिसे क्रमशः स्टैंडर्ड डेफिनेशन टीवी और हाई डेफिनेशन टीवी कहा जाता है। मानक प्रकार में प्रदर्शित चलचित्रों को चार अनुपात तीन में प्रदर्शित किया जाता है तथा एच डी में लगभग दो मिलियन पिक्सलों का प्रयोग होता है। टेलीविजन का इतिहास। जर्मन वैज्ञानिक फर्डिनेंड ब्रोन ने सीआरटी का आविष्कार उन्नीस अठारह सौ संतानवे में किया था। इसके पश्चात उन्नीस सौ सतासी में रूसी वैज्ञानिक व्लादिमीरोविच लाफेस ने स्वतंत्र रूप से एलईडी का आविष्कार किया था। विश्व में प्रथम टेलीविजन प्रसारण 1928 में अमेरिका में किया गया था। ठीक है, अतः प्रसार भारती देश में लोक सेवा प्रसारक के रूप में प्रसार भारती का गठन तेईस नवंबर उन्नीस सौ संतानवे में किया गया था। इसके दो प्रमुख घटक हैं, आकाशवाणी और दूरदर्शन। इसका मुख्य उद्देश्य रेडियो एवं दूरदर्शन पर संतुलित प्रसारण पर विकास सुनिश्चित कर लोगों को शिक्षित कर उनका मनोरंजन करना है। भारत में टेलीविजन उन्नीस सौ उनसठ में बहुराष्ट्रीय कंपनी फिलिप्स द्वारा उपहार स्वरूप प्राप्त होने से परिचयित हुआ। साथ ही उन्नीस सौ उनसठ में ही भारतीय सार्वजनिक सेवा प्रसारक दूरदर्शन की स्थापना प्रसार भारती के एक प्रभाग के रूप में की गई थी। ठीक है।
पंद्रह सितंबर उन्नीस सौ उनसठ को नई दिल्ली स्थित आकाशवाणी भवन से दूरदर्शन का पहला कार्यक्रम प्रसारित किया गया था तो दूसरा मुंबई स्थित आकाशवाणी भवन से किया गया था। उन्नीस सौ पैंसठ में नियमित दैनिक प्रसारण ऑल इंडिया रेडियो के एक भाग के रूप में प्रारंभ हुआ था। इसके बाद उन्नीस सौ पचहत्तर में कोलकाता, चेन्नई, श्रीनगर, लखनऊ आदि स्थानों से दूरदर्शन सेवा जो है प्रारंभ की गई। ठीक है, तो इन सब चीज़ों को दोस्तों थोड़ा सा आप याद रखने की कोशिश करना। उपग्रह प्रौद्योगिकी से संबंधित पहला प्रयोग उन्नीस सौ पचहत्तर छिहत्तर में सैटेलाइट, ठीक है, सैटेलाइट इंस्ट्रक्शन टेलीविजन एक्सपेरिमेंट के अंतर्गत जो है किया गया था। एक अप्रैल उन्नीस सौ छिहत्तर को टीवी सेवाओं को रेडियो से पृथक कर दिया गया एवं कब उन्नीस सौ छिहत्तर में टीवी सेवाओं को रेडियो सेवाओं से क्या कर दिया गया, जो है पृथक कर दिया गया। एवं उन्नीस सौ बयासी को दूरदर्शन राष्ट्रीय प्रसारक बन गया, दूरदर्शन राष्ट्रीय प्रसारक बन गया। रंगीन टीवी का प्रसारण पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ बयासी में स्वतंत्रता दिवस के भाषण के सीधे प्रसारण के साथ प्रारंभ किया। कब क्या किया गया? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ बयासी को पंद्रह अगस्त का भाषण सीधा रंगीन टीवी पे जो है दिखाया गया और यहीं से ये शुरुआत की गई। तो एशियाई खेलों का प्रसारण दिल्ली में आयोजित किया गया था। एलईडी टेलीविजन, इलेक्ट्रा डिजिटल electronics की वे युक्तियाँ जो एलईडी के माध्यम से चलचित्रों और ध्वनियों का एक साथ प्रदर्शन करती हैं, उन्हें एलईडी टेलीविजन कहा जाता है। एलईडी जो वर्तमान में चल रही है। एलईडी टेलीविजन के प्रकार उसके द्वारा प्रयोग किए गए विभिन्न प्रकार की एलईडी के सिद्धांत पर निर्भर करता है, जैसे सामान्य एलईडी टेलीविजन, ठीक है, और एलईडी टेलीविजन, प्लाज्मा टेलीविजन आदि, ठीक है। मेटेलाइट टेलीविजन ऐसी टेलीविजन जो संचार उपग्रहों के माध्यम से चलचित्र ध्वनियां एवं उनके संयुक्त मिश्रण को प्रसारित करती है और सैटेलाइट टेलीविजन कहलाते हैं। उन्नीस सौ सड़सठ में सोवियत संघ ने सैटेलाइट टेलीविजन के प्रथम राष्ट्रीय नेटवर्क ओबीटा को विकसित किया था। किसको? ओबीटा को जो है विकसित किया था। त्रियामी टेलीविजन थ्री डी प्रोग्राम वाले टेलीविजन बनाने का श्रेय क्रिस यूडाल के नाम है। क्रिस यूडाल ने बनाया है थ्री डी प्रोग्राम भैया टेलीविजन का। इस प्रकार के टेलीविजन में चित्रों या छवियों को त्रिआयामी रूप में प्रदर्शित किया जाता है एवं जिन्हें देखने हेतु विशेष रूप से तैयार लाल एवं नीले रंग के कांच वाले चश्मों का प्रयोग किया जाता है। नीले एवं लाल रंग के चश्मे लगाने पड़ते हैं, तब सही तरीके से थ्री डी पिक्चर जो है आप सिनेमा हॉल में देख सकते हैं। ठीक है, ट्रांजिस्टर, ट्रांजिस्टर एक तीन टर्मिनल वाली अर्धचालक युक्ति है जिसमें प्रत्यावर्ती संकेतों के प्रवर्धन की क्षमता होती है। ट्रांजिस्टर का आविष्कार उन्नीस सौ अड़तालीस संयुक्त राज्य अमेरिका के बेल टेलीफोन लेबोरेटरी के वैज्ञानिक बार्डन, ब्राटेन और साकले ने किया था। किसने? बार्डन, ब्राटेन और साकले ने किया था।
ठीक है, बेल टेलीफोन लैबोरेटरी के वैज्ञानिक थे, संयुक्त राज्य अमेरिका के थे। 1948 में यह आविष्कार हुआ। इसके लिए उन्हें उन्नीस सौ छप्पन में भौतिकी के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। वो क्या मिला था उन्हें भौतिकी में? <clears throat> क्या मिला था? नोबेल पुरस्कार, दुनिया का सबसे बड़ा पुरस्कार जो है वो मिला था। ट्रांजिस्टर पुरस्कार सिलिकॉन एसआई या जर्मेनियम के क्रिस्टल से बने होते हैं। ठीक है, प्रत्येक ट्रांजिस्टर के तीन सिरे होते हैं जिन्हें क्रमशः उत्सर्जक, आधार एवं संग्राहक कहा जाता है। उत्सर्जक, आधार एवं संग्राहक कहा जाता है। ट्रांजिस्टर के तीन टर्मिनल भिन्न चालकताओं को प्रदर्शित करते हैं। बीच वाले क्षेत्र को मोटाई अन्य दोनों क्षेत्रों की अपेक्षा कम होती है। इस क्षेत्र के अर्धचालक की प्रकृति अन्य दोनों क्षेत्रों से भिन्न होती है। ठीक है, भिन्न होती है। अपेक्षा बीच वाले क्षेत्र की मोटाई अन्य क्षेत्रों की अपेक्षा कम होती है। इस क्षेत्र के अर्धचालक की प्रकृति अन्य दोनों क्षेत्रों से भिन्न होती है। इस प्रकार हमें दो प्रकार के ट्रांजिस्टर प्राप्त होते हैं जिन्हें क्रमशः P N P, N P N transistor कहा जाता है। दोनों ही प्रकार के ट्रांजिस्टर के लिए प्रथम क्षेत्र को आधार कहा जाता है तथा दोनों बाहरी भागों में से एक को उत्सर्जक तथा दूसरे को संग्राहक कहा जाता है। इन तीनों क्षेत्रों में प्रत्येक पर एक धात्विक इलेक्ट्रॉन व एक लीड लगी होती है जिसकी सहायता से ट्रांजिस्टर को बाह्य विद्युतीय परिपथ में जोड़ा जाता है। ट्रांजिस्टर के अनुप्रयोग। ट्रांजिस्टर की प्रकृति के अनुसार इसका प्रयोग विभिन्न युक्तियों की तरह किया जाता है जो निम्नलिखित प्रकार से हैं। प्रवर्धक के रूप में, ठीक है, ट्रांजिस्टर प्रवर्धक एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक परिपथ है जिसमें ट्रांजिस्टर के द्वारा एक निश्चित परिपथ के साथ एक दुर्बल सिग्नल को प्रवर्धित किया जाता है स्विच के रूप में। ट्रांजिस्टर का प्रयोग इलेक्ट्रॉनिक एकीकृत परिपथों के स्विच के रूप में ऑन ऑफ किया जाता है। प्रवर्धक एम्पलीफायर। ट्रांजिस्टर या आईसी युक्त ऐसा परिपथ जो किसी निवेश संकेत या आयाम अथवा शक्ति को बढ़ाने में सक्षम हो, प्रवर्धक या एम्पलीफायर कहलाता है। एम्पलीफायर मुख्य रूप से रेडियो प्रेषित अभिग्राही टेलीविजन और अधिकांश इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों का मुख्य घटक होता है। इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम में प्रवर्धक एक मुख्य युक्ति होती है जिसमें प्राप्त आउटपुट दिए गए इनपुट से अधिक होता है। मुख्य रूप से वे युक्तियां जो दुर्बल इनपुट सिग्नलों को प्रवर्धित करती हैं वे, वे प्रवर्धक कहलाती हैं। प्रवर्धक के आउटपुट तथा इनपुट के अनुपात को प्रवर्धन कहते हैं। इसके बाद आता है,
अब हम पढ़ेंगे दोलित्र ऑसिलेटर। किसी चालक में इलेक्ट्रॉन के तीव्र गति से एक सिरे से दूसरे सिरे तक और दूसरे सिरे से पहले सिरे तक चलने से विद्युत चुंबकीय तरंगें पैदा होती हैं। जब किसी चालक में इलेक्ट्रॉन के तीव्र गति से, बहुत तेज गति से जब इलेक्ट्रॉन एक सिरे से दूसरे सिरे तक और दूसरे सिरे से एक पहले सिरे तक आता है तो इसके चलने से विद्युत चुंबकीय तरंगें पैदा होती हैं। इस प्रकार किसी चालक में इलेक्ट्रॉन की स्पंदन गति ऑक्सीलेशन कहलाती है। किसी चालक में इलेक्ट्रॉन की स्पंदन गति क्या कहलाती है? ऑक्सीलेशन कहलाती है, ठीक है। और इस गति को पैदा करने वाली युक्ति ऑक्सीलेटर कहलाती है। जैसे युक्ति से ये पैदा होती है, इसके लिए इसको क्या कहते हैं? ऑक्सीलेटर कहते हैं। <coughs> ऑक्सीलेटर के कुछ मुख्य निम्न निम्नांकित हैं, मुख्य प्रकार निम्नांकित हैं। Tuned character oscillator, Hartley oscillator, Colpitts oscillator, Clapp oscillator, crystal oscillator, phase shift RC oscillator, multi vibrator oscillator, Wien bridge oscillator, neon lamp oscillator, blocking oscillator, master oscillator, Wien frequency oscillator आदि, ठीक है। अब आता है dayod. इलेक्ट्रिक करंट को एक ही दिशा में प्रवाहित करने के लिए dayod का प्रयोग किया जाता है। dayod का प्रयोग काय के लिए किया जाता है? इलेक्ट्रिक करंट को एक ही दिशा में प्रवाहित करने के लिए dayod का प्रयोग किया जाता है। यह वह युक्ति है जो विद्युत करंट को केवल एक ही दिशा में प्रवाहित करती है। इसके विपरीत अन्य चालक विद्युत को दोनों दिशा में प्रवाहित करने में सक्षम होते हैं। dayod केवल एक तरफ जो है प्रवाहित करता है। यह एक तरह की इलेक्ट्रॉनिक युक्ति है जिससे दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, जिसमें दो इलेक्ट्रॉन होते हैं जिन्हें एनोड और कैथोड कहते हैं। क्या क्या होता है? एनोड और कैथोड, इसमें दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है। अधिकतर dayod अर्धचालक पदार्थों, कैसे अर्धचालक पदार्थों, जर्मेनियम, सिलिकॉन, सेलेनियम आदि से बने होते हैं। मुख्य रूप से इनका कार्य इलेक्ट्रॉनिकी में सिग्नलों को मॉड्यूलेशन, डीमॉड्यूलेशन, ऑक्सीलेशन आदि कार्यों में किया जाता है। dayod और कैथोड सिरे को यदि नेगेटिव वोल्टेज के साथ तथा एनोड को पॉजिटिव वोल्टेज के साथ जोड़ने पर करंट प्रवाहित होने लगता है और इसे फॉरवर्ड बायसिंग कहते हैं। क्या कहते हैं? फॉरवर्ड बायसिंग कहते हैं, ठीक है। हाँ, इसके विपरीत यदि कैथोड को पॉजिटिव और एनोड को नेगेटिव सिरे के साथ जोड़ते हैं, उल्टा करते हैं यहाँ पर, तो विद्युत प्रवाह रुक जाता है। इस स्थिति को क्या कहते हैं? रिवर्स बायसिंग। रिवर्स बायसिंग और फॉरवर्ड बायसिंग, ठीक है। जेनर dayod का आविष्कार उन्नीस सौ चौंतीस में क्लोरेंस जेनर ने किया था। मुख्यतः इसका प्रयोग अचानक आए अत्यधिक विद्युत प्रवाह से विद्युत उपकरणों को होने वाली क्षति को रोकने के लिए किया जाता है। यह वोल्टेज रेगुलेटर की तरह कार्य करता है। जेनर dayod क्या करता है? वोल्टेज रेगुलेटर की तरह कार्य करता है। लाइट इमिटिंग dayod, <coughs> इसके आविष्कार के चरण में मुख्य रूप से H J Round, Oleg Loseva, James R Baird तथा निक हिलोयांक अग्रणी है। इसका व्यावसायिक रूप से उत्पादन उन्नीस सौ बासठ में प्रारंभ हुआ था। यह विद्युत ऊर्जा को प्रकाशीय ऊर्जा में रूपांतरित करने का कार्य करता है तथा फॉरवर्ड बायस की स्थिति में कार्य करता है। यह एक प्रकार की अर्धचालक प्रकाशीय युक्ति होती है जो विद्युत के प्रभावित होने पर उसे प्रकाश परावर्तित करके प्रकाश का उत्सर्जन करती है। स्कॉटी dayod, इसके आविष्कार का श्रेय जर्मनी के भौतिक वैज्ञानिक वाल्टर एच स्कॉटी को दिया जाता है। यह dayod तथा धातु के योग से बने किसी जंक्शन के रूप में होता है तो इसका मुख्य कार्य स्विचिंग होगा।
होता है। इसमें लगे जंक्शन के कारण इसमें विद्युत प्रवाह की गति तेज होती है और वोल्टेज ड्रॉप कम होता है। इसका उपयोग उच्च आवृत्ति वाले रेक्टिफायर उपकरणों में किया जाता है। कायम रेक्टिफायर उपकरणों में किया जाता है। साकले डायोड, इसका आविष्कार 1950 के दशक में विलियम साकले द्वारा किया गया था और इन्हीं के नाम पर इसका नामकरण किया गया। यह उन पहले अर्धचालक डायोड में से एक है जो पी तथा एन प्रकार के अर्धचालकों की मिश्रित परतों के योग से बना है। मुख्य रूप से यह पी एन पी एन प्रकार का डायोड होता है। इसके प्रयोग ट्रिगर स्विचर के रूप में सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर में किया जाता है। ठीक है, इसके बाद आता है <clears throat> अगला, ये डायोड है, अगला डायोड है। ठीक है, इसका आविष्कार उन्नीस सौ सत्तावन में ई साकी द्वारा किया गया था। यह तीव्रतम स्विचिंग के लिए प्रयोग किया जाता है। इसकी कार्यक्षमता नैनो सेकेंड में होती है। इसका मुख्य प्रयोग माइक्रोवेव सर्किट, ऑसिलेटर सर्किट आदि में किया जाता है। ठीक है, ये टनल डायोड है। क्या है? Tunnel tunnel dayod. Photo dayod, इसका आविष्कार डॉक्टर जॉन एन सेवे द्वारा वर्ष उन्नीस सौ अड़तालीस में किया गया था, परंतु इसकी उद्घोषणा 1950 में की गई थी। यह एक ऐसे अर्धचालक युक्ति है जो प्रकाशीय ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करती है। काय को? प्रकाशीय ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करती है। इसका प्रयोग मुख्यतः सोलर पावर के क्षेत्रों में किया जाता है क्योंकि इसका प्रतिक्रिया समय बहुत कम होता है। यह एलईडी डायोड के विपरीत सिद्धांत पर कार्य करता है। लेजर डायोड, इसका आविष्कार उन्नीस सौ बासठ में रॉबर्ट एन हॉल तथा निक होलियांग द्वारा किया गया था। यह एलईडी के समान ही कार्य करता है, किंतु यह प्रकाश के स्थान पर लेजर बीम का प्रयोग करता है। प्रकाश के स्थान पर लेजर बीम का प्रयोग करता है लेजर डायोड। इस प्रकार के अर्धचालक डायोड युक्तियों का प्रयोग प्रकाशीय तंतु संचार, बारकोड रीडर, सीडी, डीवीडी, ब्लू रे आदि की रिकॉर्डिंग तथा लेजर प्रिंटिंग, लेजर स्कैनिंग आदि में किया जाता है। फोटो डायोड का माइक्रो प्रोसेसर, माइक्रो प्रोसेसर अनेक इलेक्ट्रॉनिक युक्तियों का वह समूह है जो पेरिफेरल के साथ समन्वय स्थापित कर डेटा एवं सूचनाओं के प्रवाह को नियंत्रित करता है। यह सीपीयू उपयोगकर्ता सॉफ्टवेयर आदि के मध्य समन्वय स्थापित करता है तथा उपयोगकर्ता द्वारा किए गए निर्देशों का प्रसंस्करण करके उपयुक्त परिणाम निर्गत करता है। इसमें विभिन्न प्रकार के रजिस्टर, फ्लिप फ्लॉप तथा टाइमिंग अवयव होते हैं। माइक्रो प्रोसेसर को सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के नाम से भी जाना जाता है। या क्या है? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के नाम से किसको जाना जाता है? तो माइक्रो प्रोसेसर को जाना जाता है। या दो या दो से अधिक माइक्रो प्रोसेसर समूह को माइक्रो कंट्रोलर कहा जाता है। यह कंप्यूटर के अन्य आधुनिक उपकरणों के मुख्य रूप में कार्य करता है। माइक्रो कंट्रोलर माइक्रो कंट्रोलर एक एकीकृत परिपथ अथवा चिप है जिसमें माइक्रो प्रोसेसर, मेमोरी, इनपुट व आउटपुट घटक आदि अवयव एक ही चिप पर एकीकृत होते हैं। यह कुछ विशिष्ट कार्य जैसे एलईडी पर सूचना प्रदर्शित करना, रिमोट द्वारा उपकरणों को नियंत्रित करना, सूचना प्राप्त करना आदि कार्य का क्रियान्वयन करता है। इसके आविष्कार का श्रेय स्मिथसोनियन संस्था के अनुसार सर्वप्रथम इंडियन गैर बुन गैरी बुन और माइकल कोचरन को दिया जाता है। इनके द्वारा वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर में micro controller T M S thousand का आविष्कार किया गया था। ठीक है, इसके बाद आता है माइक्रो कंट्रोलर के अनुप्रयोग। घरेलू क्षेत्र में washing machine, remote, AC, computer, mobile phone आदि में इसका उपयोग किया जाता है। औद्योगिक क्षेत्र में ऑटोमोबाइल, सुरक्षा अलार्म, रोबोटिक्स, सेंसर्स आदि। अर्धचालक युक्तियाँ ऐसे ठोस पदार्थ जिनकी प्रतिरोधकता चालकता एवं कुचालकता के मध्य श्रेणी की होती है वे अर्धचालक कहलाते हैं। श्रेणी में germanium, silicon, cadmium sulphide, gallium arsenide तथा सेलेनियम प्रमुख है।
अर्धचालकों की प्रमुख संरचना में दो बैंड होते हैं, जैसे चालन बैंड और संयोजक बैंड कहते हैं। इन दोनों बैंडों के मध्य एक बैंड गैप बैंड गैप कर होती है जिसका मान शून्य से छः इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बीच होता है। अगला आता है, आगे पढ़ेंगे। आधुनिक युग में प्रयुक्त युक्तियों के मूल में अर्धचालक पदार्थ ही होते हैं। ठीक है, जहाँ पहले dayod और फिर ट्रांजिस्टर का प्रयोग होता था, वहाँ उन सभी को अर्धचालकों ने प्रतिस्थापित किया। विज्ञान और प्रौद्योगिकी के विकास में अहम भूमिका निभाई। अर्धचालक एवं इसको इसके ऊपर पढ़ लेते हैं। विज्ञान और तकनीकी के इस युग में हुई प्रगति में electronics का बहुत बड़ा योगदान है। दूरसंचार, उपग्रह संचार, मनोरंजन के क्षेत्र से लेकर कंप्यूटर, मौसम विज्ञान और नाभिकीय भौतिक जैसे क्षेत्रों में इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों का प्रयोग किया जाता है। प्रौद्योगिकी के विकास के चरण में आरंभिक रूप से निर्वात नलिकाओं का प्रयोग होता है, परंतु इन्हें अर्धचालक युक्तियों ने प्रतिस्थापित कर दिया, क्योंकि अर्धचालक युक्तियों की कार्यकुशलता एवं दक्षता पूर्व में उपयोग में लाई जाने वाली इलेक्ट्रॉनिक युक्तियों से कहीं अधिक है। उदाहरण, पर्सनल कंप्यूटर जो आकार में बहुत छोटा, जबकि निर्वात नलिकाओं को आधारित पुरातन कंप्यूटर किसी बड़े कंप्यूटर के आकार के समान होने के साथ साथ केवल साधारण गणना के कार्य तक ही सीमित थे। लेकिन अब जो पर्सनल कंप्यूटर आ रहे हैं, पीसी आ रहे हैं, बहुत ही शानदार आ रहे हैं। अर्धचालकों के प्रकार, एन प्रकार। यहाँ एन का अर्थ नेगेटिव यानी ऋणात्मक होता है। ये एक इलेक्ट्रॉन का दान करते हैं, इसलिए दाता डोनर प्रकार के अर्धचालक कहलाते हैं। दाता यानी डोनर प्रकार के अर्धचालक कहलाते हैं। इनमें बहुसंख्यक आवेश इलेक्ट्रॉन की अधिकता होती है, इसलिए एन प्रकार के अर्धचालक कहलाते हैं।
पी प्रकार, यहाँ पी का अर्थ पॉजिटिव यानी धनात्मक होता है। ये एक इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करते हैं, इसलिए ग्राही एक्सेप्टर प्रकार के अर्धचालक कहलाते हैं। वो देते हैं, ये लेते हैं। इसमें धनात्मक आवेश की अधिकता होती है, इसलिए ये पी प्रकार के अर्धचालक कहलाते हैं। प्रकाशीय तंतु, ऑप्टिकल फाइबर, ठीक है, <coughs> ऑप्टिकल फाइबर कांच एवं प्लास्टिक से निर्मित सूक्ष्म तंतु जिसमें पूर्ण आंतरिक परावर्तन द्वारा संरचना या डेटा को प्रकाश के रूप में संचारित किया जाता है, प्रकाशीय तंतु कहलाता है। ये बेलनाकार ठोस आकृति के होते हैं और इनका व्यास मनुष्य के बाल के आकार का होता है। यह तीन भागों में मिलाकर बना होता है, कोर, क्लेडिंग एवं बाहरी आवरण। संचार प्रणाली में तीव्र गति से सूचनाओं का आदान प्रदान अत्यंत महत्वपूर्ण होता है। पुरातन समय में प्रयोग में लाई जाने वाली युक्तियों से सूचनाओं की क्षति अधिक होती थी, परंतु प्रकाशीय तंतु के आविष्कार से इस समस्या का निवारण संभव हो पाया। इसके द्वारा सूचनाओं के संचार में सामान्य कॉपर तारों की अपेक्षा पैंसठ हजार गुना अधिक क्षमता होती है। इसमें सिग्नल की क्षति केवल दो डीबी प्रति किलोमीटर होती है और एवं इसमें सूचना प्रकाश की गति तीन गुणित दस के ऊपर आठ की घात मीटर प्रति सेकंड से संप्रेषित होती है। प्रकाशीय तंतु में डेटा संप्रेषण कुछ नियमों पर आधारित होता है जो निम्नलिखित है। स्नेल का नियम, क्रांतिक कोण, पूर्ण आंतरिक परावर्तन, स्वीकृति कोण, न्यूमेरिकल एपर्चर। प्रकाशीय तंतु के गुणधर्म एवं हानियाँ। प्रकाशीय तंतुओं की बैंडविड्थ अत्यधिक होती है जिसमें सूचनाओं को, ठीक है, दस जी बी की गति तक प्रेषित किया जाता है, ठीक है, प्रति सेकंड की जो है दस जी बी प्रति सेकंड की गति तक प्रेषित किया जाता है, जिसमें शक्ति क्षम कम होता है तथा विद्युत तरंगों का प्रकाशीय तंतुओं पर व्यवधान नहीं होता। ये आकार में कम 200 से 300 माइक्रोमीटर व्यास एवं वजन में हल्के होते हैं तथा सुरक्षा की दृष्टि से भी उत्तम होते हैं क्योंकि इनमें अचालक पदार्थों की उपस्थिति के कारण स्पार्किंग नहीं होती। प्रकाशीय तंतुओं द्वारा प्रकाश का बिखराव तथा विक्षेपण दो भिन्न गुणधर्म है जिसके द्वारा प्रकाश को आगे प्रेषित किया जाता है। हालांकि इसके प्रेषण में कुछ हानियां भी उत्पन्न होती हैं, जैसे बिखराव, तंतु बैंड हानि एवं विक्षेपण। प्रकाशीय तंतुओं के प्रकार। प्रकाश किरण विद्युत चुम्बकीय तरंगों के रूप में संचरण करती है। विद्युत एवं चुंबकीय क्षेत्र पैटर्न प्रकाशीय तंतुओं के सापेक्ष गमन करते हैं। यही पैटर्न संचरण के प्रकार कहलाते हैं। तंतु के प्रकार प्रकाश किरणों की पथ संख्या पर निर्भर करते हैं, जैसे सिंगल मोड तंतु। सिंगल मोड तंतु में प्रकाश किरण एक पथ में ही संचरित होती तथा अधिक दूरी तक संचरण के लिए प्रयुक्त होती है। इसमें लेजर dayod का उपयोग किया जाता है तथा इसकी ओर कोर का व्यास कम होता है, लगभग आठ से दस माइक्रोमीटर। इसके द्वारा केवल तेरह सौ एन एम तरंग दैर्ध्य के सिग्नल को ही प्रेषित किया जा सकता है। यह केवल मौलिक सिग्नल को ही प्रेषित करती है करता है। इसमें उच्च गति के संचार होता है क्योंकि डिस्पर्सन यह किरणों का फैलाव न्यूनतम होता है। इसका प्रयोग सामान्यतः उच्च गुणवत्ता तथा अधिक दूरी तक सूचनाओं के प्रेषण के लिए होता है। ठीक है दोस्तों, अगला आता है मल्टी मोड तंतु, मल्टी मोड तंतु। ठीक है, इसमें प्रकाश किरण कई पथों में संचारित होती है तथा सौ से अधिक विभिन्न प्रकार के सिग्नलों का को प्रदर्शित करती है। इसमें सामान्यतः एलईडी का उपयोग किया जाता है। दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा क्लियर फोटो नहीं आई है तो थोड़ा सा आपको एडजस्ट करना है, तो मैं पूरा पढ़ के बताता जाऊंगा। इसमें कोर का व्यास पचास से सौ माइक्रोमीटर तथा न्यूमेरिकल अपर्चर का मान शून्य दशमलव दो शून्य से शून्य दशमलव दो नौ तक होता है। इसमें अधिक बैंडविड्थ के सिग्नल को प्रोत्साहित किया जाता है। इसका उपयोग कम तथा सामान्य दूरी के लिए होता है। आता है ऑप्टो electronics. वे सभी इलेक्ट्रॉनिक अवयव जो प्रकाश के सिद्धांत पर कार्य करते हैं ऑप्टो electronics अवयव कहलाते हैं। इसके द्वारा, ठीक है, इसके द्वारा हम प्रकाश को विद्युत में तथा विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में रूपांतरित करते हैं और इसी सिद्धांत पर कार्य करने वाली युक्तियों को ऑप्टो electronics युक्तियाँ कहते हैं, जैसे फोटो डायोड, लेजर डायोड आदि। फोटो डायोड दो प्रकार, दो, यह दो टर्मिनल पी एन जंक्शन युक्ति है जो कि प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कर देता है, इसलिए इसे प्रकाशीय डायोड भी कहा जाता है। मुख्य रूप से इसका प्रयोग फोटो चालकों में ऑक्सो कपल्ड युक्तियों आदि में किया जाता है। एलईडी डायोड यह पीएन जंक्शन डायोड का विशेष प्रकार है, जिसके अंतर्गत अग्रबायस की अवस्था प्रकाश को उत्सर्जित करने की क्षमता होती है। इसी गुण के कारण इसे ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक अवयव कहते हैं। विद्युत ऊर्जा को प्रकाश में रूपांतरित करता है तथा सामान्यतः एलईडी लाल, नीला, हरा एवं पीले रंग के प्रकाश का उत्सर्जन करती है एवं अदृश्य प्रकाश उत्सर्जित करने वाली एलईडी इंफ्रा इंफ्रारेड तरंगों का भी उत्सर्जन कर सकती है। इसे मुख्यतः गैलियम, फास्फोरस एवं आर्सेनिक के द्वारा बनाया जाता है एवं सिलिकॉन एवं जर्मेनियम का भी प्रयोग होता है तथा इन्हीं के मा, इन्हीं के मात्रा को परिवर्तित करके विभिन्न प्रकार की तरंगें उत्पन्न की जा सकती हैं। इसका प्रयोग एलईडी प्रिंटर में, डिजिटल घड़ियों में, एम्बेडेड सिस्टम में, एलईडी डिस्प्ले आदि क्षेत्रों में किया जाता है। Printed circuit board, printed circuit board electronic युक्तियों के परिपथ अत्यंत जटिल होते हैं, इनमें निर्माण हेतु अत्यधिक अवयवों की आवश्यकता होती है। इन अवयवों को अव्यवस्थित करना जटिल कार्य होता है। इस समस्या के निराकरण के लिए प्रिंटेड सर्किट बोर्ड का आविष्कार किया गया। यह एक विद्युत रोधी पदार्थ से निर्मित होती है तथा इसके ऊपर कॉपर की सहायता से परिपथ का आरेख बनाया जाता है और उसमें विभिन्न अवयवों को धात्विक परत पर साल्डरिंग के माध्यम से जोड़ा जाता है। इस प्रकार निर्मित परिपथों प्रिंटेड सर्किट बोर्ड कहा जाता है। इसका प्रयोग लगभग हर प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक युक्तियों में किया जाता है, जैसे television, fridge, computer, mobile phone आदि। प्रिंटेड सर्किट बोर्ड के प्रकार। प्रिंटेड सर्किट बोर्ड के निर्माण में प्रयुक्त धात्विक परत।
तथा विद्युत रोधी पदार्थों के आधार पर प्रिंटेड सर्किट बोर्ड को निम्न भागों में वर्गीकृत किया जाता है। प्रिंटेड सर्किट बोर्ड धात्विक परत के आधार पर और विद्युत रोधी पदार्थ के पदार्थ के आधार पर। धात्विक परत के आधार पर एकल परतीय, द्विपरतीय और बहुपरतीय। इसमें क्या होता है? दृढ़ प्रिंटेड सर्किट बोर्ड और नम्य प्रिंटेड सर्किट बोर्ड। ठीक है दोस्तों, अब जो है हमारा आता है लास्ट वाला और थोड़ा सा जो रह गया है हम इसको भी देख लेंगे। ठीक है, इसमें है ट्रांसड्यूसर। ट्रांसड्यूसर यह युक्ति है जो विद्युत ऊर्जा के एक रूप को दूसरे रूप में संपरिवर्तित या परिवर्तित करने में सक्षम होती है। किसी भी मापन प्रणाली में मापी जाने वाली राशि से प्राप्त प्रारंभिक सूचना ऊर्जा के किसी भी रूप में हो सकती है। ट्रांसड्यूसर उस प्रारंभिक सूचना को ऊर्जा के किसी अन्य वांछित रूप में बदल देता है, जिसे सरलता और सुगमता से मापा या समझा जा सकता है। अतः जो युक्तियाँ ऊर्जा के विभिन्न रूपों को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कर सकती हैं उन्हें ट्रांसड्यूसर कहा जाता है। एंटीना चालक या चालकों के समूह से बनी युक्ति जिसका प्रयोग विद्युत चुंबकीय ऊर्जा को वातावरण में विकिरित करने तथा पुनः प्राप्त करने के लिए किया जाता है उसे एंटीना कहते हैं। इसके द्वारा ट्रांसमीटर से प्राप्त विद्युत ऊर्जा को विद्युत चुंबकीय ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है, जिसे वातावरण में विकिरित कर दिया जाता है तथा रिसीवर भाग पर एंटीना के द्वारा चुंबकीय ऊर्जा को एकत्रित करके विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित किया जाता है। इसका प्रयोग उपयोग विभिन्न प्रसारण उपकरणों के लिए ट्रांसमीटर एवं रिसीवर के रूप में किया जाता है। एंटीना के तीन प्रकार होते हैं, omni directional, directional, semi directional. Transducer के अभिलक्षण। परिशुद्धता यह वह गुण होता है जो मापित मान की मानक मान से समीपता दर्शाता है। सामर्थ्य ट्रांसड्यूसर जो होता है, ट्रांसड्यूसर में यांत्रिक भार को वहन करने की क्षमता अधिक क्षमता होनी चाहिए ताकि मापन के दौरान परिणाम में विचलन प्राप्त न हो। रेखांक रेखा रेखिकता आदर्श ट्रांसड्यूसर के आउटपुट का मान इनपुट के सापेक्ष चरघातांकी रूप में बढ़ता है। आकार, इनका आकार एवं भार न्यूनतम होना चाहिए जिससे मापन कार्य में व्यवधान न आए एवं स्थानांतरण में इन्हें कोई क्षति न हो। उच्च आउटपुट, इनसे प्राप्त आउटपुटों का मान उच्च होना चाहिए ताकि सिग्नल के कमजोर होने पर भी आउटपुट अपेक्षित मान के बराबर हो। पुनरावृत्ति, किसी भी एक प्रकार एक एक किसी भी एक इनपुट को बार बार दिया जाए तो आउटपुट का मान प्रत्येक स्थिति में समान होना चाहिए। इस तरीके से हमने इलेक्ट्रॉनिकी को पूरा पढ़ा। अब कुछ भी इसमें पढ़ने के लिए है नहीं, और आप इतना पढ़ लेंगे तो आपके नंबर आ जाएंगे।